हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे class 10 SST का ज्योग्राफी बुक से chapter number 2 forest and wildlife resources. ठीक है, इसको हम NCERT book से कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन पार्ट देखते हैं। इस पूरे इंट्रोडक्शन में यहाँ से यहाँ तक में हमें दो ही चीज़ पढ़ना है, एक कि ये Biodiversity होता क्या है और दूसरा कि इसका Importance क्या है। तो यहाँ पे जो लैंग्वेज है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, इसको हम सिंप्लीफाई सिंपल तरीके से यहाँ पे समराइज करके रखे हुए हैं। देखिए, सबसे पहले है Biodiversity. ये देखिए, Biodiversity का फुल फॉर्म होता है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। ये जो बायो टर्म है इसको एक्सपेंड करेंगे तो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। ठीक है, इसका नाम से ही आप इसका मीनिंग डिराइव कर सकते हैं। बायो का मतलब होता है लाइफ और डाइवर्सिटी का मतलब वैरायटी। अलग अलग वैरायटी के लाइफ एग्जिस्ट करते हैं अर्थ पे, तो इसी वैरायटी ऑफ लाइफ को क्या कहते हैं, Biodiversity. देखिए, it is the variety of living things on earth. Earth पे जितने भी टाइप के लिविंग थिंग्स पाए जाते हैं इसी वैरायटी को कहते हैं Biodiversity. छोटे से छोटे माइक्रोब से लेकर बड़े से बड़े वेल्स तक ये सभी Biodiversity का पार्ट है। इसमें प्लांट्स, एनिमल्स, फंगी और इवन बैक्टीरिया ये सब इसमें आते हैं। हम ह्यूमन बींग्स भी इस Biodiversity का पार्ट है। समझ गए? तो एग्जाम में डेफिनेशन पूछेंगे Biodiversity का तो आपको यही वाला लिख देना है सिंपल। ठीक है, अब अगला है इसका Importance क्या है। इतने अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स या फिर लिविंग थिंग्स अर्थ पे हैं तो इसका Importance क्या है। तो सिंपल सा बात है, Biodiversity का पार्ट है प्लांट्स। आप चाहे तो इजीली प्लांट्स का Importance ही लिख दीजिए, वही चीज़ Biodiversity का Importance भी हो जाएगा। समझ रहे हैं? तो उसी तरीके से आप ये चाहे तो खुद से भी लिख सकते हैं। फिर भी हम यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं आपके लिए। Importance ऑफ Biodiversity. पहला है clean the air we breathe. Plant का ही एक Importance है, तो ये Biodiversity का भी Importance हो गया, ये हवा को साफ करता है। दूसरा इसका Importance है it purify the water we drink. पानी में अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स है, डिकम्पोजर्स है, वो पानी को लगातार साफ करते रहते हैं, तो ये डिकम्पोजर्स भी Biodiversity का ही पार्ट है, एक लिविंग थिंग है, तो ये Importance हो गया Biodiversity का। ठीक है, पहला तो हवा साफ करता है, दूसरा पानी साफ करता है, तीसरा सॉइल को साफ करता है। सॉइल में भी डिकम्पोजर्स होते हैं जो सरे गले, जो सामान को सड़ा गला के डिकम्पोज कर देते हैं, है कि नहीं? तो इससे सॉइल हेल्दी रहता है। ये हो गया तीसरा Importance. चौथा, प्लांट्स मिलके क्या बनाते हैं, Forest बनाते हैं, तो Forest आपको फूड देता है, ऑक्सीजन देता है, तो ये भी एक Importance हो गया Biodiversity का। अगला है Forest का ही Importance कि इससे आपको फूड, मेडिसिन, ठीक है, नट्स, ये सब चीज़ मिलते हैं, तो ये भी Importance हो गया Biodiversity का। समझे? इसके अलावा और भी कोई पॉइंट अगर आपके दिमाग में आता है जो कि प्लांट्स या फिर इन सब का किसी का भी बेनिफिट हो, वो आप इसमें लिख सकते हैं। फिलहाल आपके रेफरेंस के लिए हम यहाँ पे चार लिख दिया, आप ये चार भी एग्जाम में लिख के आ सकते हैं। चार नहीं पाँच है। ठीक है, तो डेफिनेशन और Importance, यही दो चीज़ आपको यहाँ से तैयार करना है पूरे इंट्रोडक्शन से। क्लियर है? ये हमने कवर कर लिया। अब आ जाइए दूसरे टॉपिक पे। दूसरा टॉपिक है flora and fauna in India. Flora आपको पता ही होगा, प्लांट्स और एनिमल्स इन India, ये दोनों को मिला के हम बोल सकते हैं Biodiversity.
India में Biodiversity कैसा है, कितने वैरायटी के प्लांट और एनिमल पाए जाते हैं, उसके बारे में हमें पढ़ना है। तो इस टॉपिक में आपको दो ही चीज़ ध्यान रखना है, पहला ये है और दूसरा ये है। पहला पॉइंट में बताया हुआ है कि India में जो Biodiversity है यानी फ्लोरा और फाउना का जो वैरायटी है वो काफ़ी रिच है, बहुत अलग-अलग टाइप के प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये पहला पॉइंट हो गया। और दूसरा पॉइंट ये है कि हमने इस डाइवर्सिटी को फॉर ग्रांटेड ले लिया है और इसीलिए हम अंधाधुंध इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जंगल को काटे जा रहे हैं, एनिमल्स को भी एक्सटेंड किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या हुआ है कि लेटली, मतलब अभी का हाल फिलहाल के टाइम में हमें देखने को मिला है कि इन्वायरमेंट में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है। किस वजह से? क्योंकि हम ये फ्लोरा फाउना का अंधाधुंध यूज़ किए जा रहे हैं, ठीक है। इसलिए इन, इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, कंजर्व करना पड़ेगा। और यही है हमारा अगला टॉपिक। इस टॉपिक से इतना ही है, कुछ क्वेश्चंस तो बनता नहीं है, बस रिच डाइवर्सिटी है India का, इतना ही इसमें बताया हुआ है। क्वेश्चन बनेगा इस टॉपिक से जो कि है conservation of forest and wildlife in India. समझ गए? इस टॉपिक में समझेंगे कि कंजर्वेशन करना क्यों ज़रूरी है, वाई, और दूसरा क्वेश्चन होगा how, conservation करने के लिए क्या-क्या किया गया है India में, वो समझेंगे, ठीक है। पहले समझते हैं वाई का आंसर कि why do we need to conserve our forest and wildlife, क्यों कंजर्व करें। तो दो रीज़न है कंजर्व करने का। पहला रीज़न है टू प्रिजर्व इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी और दूसरा रीज़न है टू प्रिजर्व जेनेटिक डाइवर्सिटी। अब ये दोनों टर्म समझिए, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या होता है और जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या होता है। इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी मतलब इकोसिस्टम कितना वैरायटी का मिलता है वहाँ पे। इकोसिस्टम मतलब देखिए, एक इकोसिस्टम जैसे कि Forest एक इकोसिस्टम है, Forest में जो पेड़ हो गए, मिट्टी हो गया, वहाँ के जानवर हो गए, ये सब मिलके एक इकोसिस्टम बना रहे हैं, इसमें सब एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, ठीक है। तो इस हिसाब से Forest एक इकोसिस्टम हो गया। उसी तरीके से ग्रासलैंड एक, एक इकोसिस्टम हो गया, यहाँ पे अलग टाइप का ऑर्गेनिज्म होगा, ठीक है, अलग टाइप के प्लांट होंगे, तो ये एक इकोसिस्टम फॉर्म कर रहा है। उसी तरीके से ये वेटलैंड भी एक इकोसिस्टम फॉर्म कर रहा है। तो अगर हम अलग-अलग टाइप के प्लांट और अलग-अलग टाइप के एनिमल्स को कंजर्व नहीं करेंगे तो ये इकोसिस्टम भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा, समझ रहे? एक भी ऑर्गेनिज्म अगर कहीं से गायब होता है, उसका एक रोल है वहाँ पे, अगर वो गायब हो जा रहा है, भले वो छोटा से छोटा क्यों ना हो, तो वो पूरा इकोसिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, समझ रहे? इसीलिए ज़रूरी है कि हम क्या करें, Forest and Wildlife का कंजर्वेशन करें। तो पहला रीज़न आप समझ गए, to preserve ecological diversity, clear है? और अब अगर आप इकोसिस्टम प्रिजर्व करेंगे तो ऑटोमेटिक वो फिर से यही तीन पॉइंट जो हम नीचे लिख रखे थे, पहला हो गया एयर, दूसरा वाटर और तीसरा सॉइल। ये एयर वाटर सॉइल प्रिजर्व रहेगा। वो यहाँ पे लिखा है कि एयर, वाटर और सॉइल तीनों मतलब चलते रहेंगे, अच्छे कंडीशन में रहेंगे, ठीक है। ये हो गया पहला रीज़न। दूसरे रीज़न पे आ जाइए। दूसरा रीज़न है to preserve genetic diversity. Genetic diversity मतलब एक स्पीसीज के अंदर कितने टाइप के, मतलब कितने वैरायटी के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल राइस का एग्जांपल लेते हैं। राइस एक क्रॉप है, ठीक है।
तो कितने टाइप के राइस पाए जाते हैं, ये हो गया जेनेटिक डाइवर्सिटी, समझ रहे हैं। उसी तरीके से अगर फिश लेते हैं, फिश एक स्पीसीज हो गया, इसके अंदर कितने टाइप के फिश पाए जाते हैं, ये हो गया जेनेटिक डाइवर्सिटी। मतलब एक स्पीसीज के अंदर कितना वैरायटी मिल रहा है। अगर एक ही दो टाइप के मछली मिल रहे हैं तो बोल सकते हैं जेनेटिक डाइवर्सिटी कम है। पाँच दस बीस टाइप के अगर फिश मिल रहे हैं तो वहाँ पे बोल सकते हैं जेनेटिक डाइवर्सिटी ज़्यादा है, समझ रहे। तो यहाँ पे बोला गया है कि अगर आप Forest and Wildlife को बचाएंगे ना, कंजर्व करेंगे ना, तो जेनेटिक डाइवर्सिटी बना रहेगा, प्रिजर्व रहेगा। अब ये कैसे समझिए, इसको यहाँ पे एग्जाम्पल से समझाया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, वही फिर से राइस वाला ही एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि किसी कंट्री में जेनेटिक डाइवर्सिटी काफ़ी अच्छा है, ठीक है, तो वहाँ पे फार मतलब अलग-अलग टाइप के राइस का क्रॉप अवेलेबल है। तो फार्मर जब ये क्रॉप ग्रो करने के लिए ग्रो करने जाएगा तो वो ऐसा वैरायटी चुनेगा, ऐसा राइस का क्रॉप चुनेगा जो कि क्या हो, किसी भी टाइप के क्लाइमेट में चल जाए, बारिश कम भी हो तो भी वो ग्रो कर जाए अच्छे से, उस पर ज़्यादा कीड़े मकोड़े ना लगे, समझ रहे। उसके पास ये ऑप्शन रहे इन सभी वैरायटी में से बेस्ट वाला चुन पाने का। ये ऑप्शन तभी रहेगा ना जब जेनेटिक डाइवर्सिटी रहेगा। अगर मान लीजिए एक ही टाइप का राइस क्रॉप अवेलेबल है तो फार्मर क्या कर, क्या करेगा, मजबूरी में इसी को ग्रो करेगा, भले ही इसमें कीड़ा जल्दी लगता हो, पानी ज़्यादा चाहिए, क्लाइमेट हल्का सा ऊपर नीचे हुआ, थोड़ा सा गर्मी पड़ गया तो ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इतना डिसएडवांटेज का बावजूद भी ये फार्मर को यही क्रॉप ग्रो करना पड़ता। कब? जब जेनेटिक, जेनेटिक डाइवर्सिटी नहीं होता तब। लेकिन अगर डाइवर्सिटी है, अलग अलग टाइप के क्रॉप अवेलेबल है, तो फार्मर के पास ऑप्शन रहेगा बेस्ट वाला क्रॉप ग्रो करने का। बात अगर आई समझ रहे हैं यहाँ पे? चलिए, तो एग्रीकल्चर में ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसी तरीके से फिशरीज में भी, fisheries too are heavily dependent on maintenance of aquatic biodiversity. तो वही बात है कि अगर आ, मतलब वाटर बॉडीज़ में अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स रहेंगे तो ये मछली भी है उन, उनको खा के जिंदा रह पाएगी, समझ रहे हैं। तो यही जेनेटिक डाइवर्सिटी का यही Importance है। तो इन्हीं दो रीजन का वजह से हम बोल सकते हैं हमें क्या करना पड़ेगा, forest and wildlife resources का कंजर्वेशन करना पड़ेगा, समझ गए। वाई का जवाब मिल गया। अब देखते हैं India में क्या-क्या किया गया इसी Forest और Wildlife को प्रिजर्व करने के लिए। लोग इसके प्रति जागरूक हुए नाइनटीन सिक्सटीज़ और नाइनटीन सेवेंटीज़ में। लोगों ने डिमांड किया गवर्नमेंट से कि आप क्या कीजिए, एक नेशनल प्रोग्राम बनाइए ताकि Wildlife का प्रोटेक्शन किया जा सके, ठीक है। लोगों ने ये डिमांड किया तो गवर्नमेंट ने उनका डिमांड सुना और सुनते हुए उन्होंने एक एक्ट पास किया। उस एक्ट का नाम है the Indian Wildlife Protection Act. बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है ये। The Indian Wildlife Protection Act ये पास किया 1972 में, इसको इम्प्लीमेंट किया गया, ठीक है। ये ईयर भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। अब इस एक्ट में क्या-क्या प्रोविजंस था देखिए। पहला प्रोविजन ये था कि इसमें हैबिटेट को प्रोटेक्ट किया जाएगा, मतलब कोई ऑर्गेनिज्म, कोई एनिमल, कोई लिविंग थिंग जिस जगह पर रह रहा है उस जगह को प्रोटेक्ट किया जाएगा, मतलब इसमें मेनली फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जाएगा, प्रोटेक्टिंग द हैबिटेट्स, ठीक है। ये पहला प्रोविजन था। दूसरा चीज़ इसमें इस एक्ट के तहत यह किया गया कि एक ऑल India लिस्ट बनाया गया, एक पूरे India लेवल पे एक लिस्ट बनाया गया जिसमें ऐसे स्पीसीज़ को, अ, ऐसे स्पीसीज़ का नाम लिखा गया इस लिस्ट में जो कि जिन पे खतरा मंडरा रहा था। इन, इस लिस्ट को कहते हैं प्रोटेक्ट, अ, प्रोटेक्टेड स्पीसीज़ का लिस्ट, या फिर बोल सकते हैं इंडेंजर्ड स्पीसीज़ का लिस्ट, ठीक है। मतलब ऐसे इसमें स्पीसीज़ है, ऐसे लिविंग थिंग्स का नाम इसमें लिखा हुआ है जो जिनका नंबर काफ़ी कम गया है, अब खतरा है कि ये कहीं एक्सटिंक्ट ना हो जाए, तो उनका लिस्ट बनाया गया कि इन पे हमें स्पेशल ध्यान देना है, समझे। फिर और क्या-क्या इस एक्ट के तहत किया गया, पहला तो समझ गए ना, पहला, अ, प्रोटेक्टिंग हैबिटेट, इसके लिए प्रोविजंस लाया गया। दूसरा एक ऑल India लिस्ट बनाया गया ऑफ प्रोटेक्टेड स्पीसीज। तीसरा ये किया गया हंटिंग को बैन कर दिया गया इन इंडेंजर्ड स्पीसीज का, मतलब ये प्रोटेक्टेड स्पीसीज जो लिस्ट बनाया गया था इस लिस्ट में जो भी एनिमल्स है उनका आप हंटिंग नहीं कर सकते, हंटिंग बैन कर दिया गया। चौथा काम किया गया है कि इसमें लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया टू देयर हैबिटेट। इन सभी ऑर्गेनिजम्स का, सभी लिविंग थिंग्स का जो हैबिटेट है जहाँ पे लोग रहते हैं उसको लीगल प्रोटेक्शन दिया गया। मतलब अगर कोई इंसान इनका हैबिटेट को डिस्ट्रॉय करता है, अगर पेड़ काटता है, वहाँ पे जंगल को डिस्ट्रॉय करता है, तो उसके खिलाफ लीगल, लीगल एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। ये चौथा प्रोविजन था। और पांचवा चीज़ इसमें यह किया गया कि restricting trade in wildlife. अब ट्रेड एकदम ही बंद हो गया। बहुत सारे जानवरों का स्किन बेचा जाता है, उनका हड्डी, उनका दांत, ये सब बेचा जाता है निकाल के, तो ये सब चीज़ का ट्रेड को बंद कर दिया गया, ठीक है। तो ये पांच एक्शंस लिए गए किसके तहत, Indian wildlife protection act जो कि पास हुआ था 1972 में। बहुत इंपॉर्टेंट ये एक्ट है, एमसीक्यू में भी आ सकता है क्वेश्चन और दो मार्क्स का क्वेश्चन में भी आ सकता है, समझ गए। हम पढ़ क्या रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं कि India में क्या-क्या स्टेप्स लिए गए फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को कंजर्व करने के लिए। तो पहला समझ गए, पहला स्टेप ये एक्ट पास किया गया, इस एक्ट में क्या-क्या चीज़ बोला गया वो हमने देख लिया। उसके बाद क्या हुआ देखिए, उसके बाद गवर्नमेंट, भले ही वो सेंट्रल लेवल की हो या फिर स्टेट लेवल की, उन्होंने नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। इसके साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने कई सारे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए ताकि एक खास एनिमल को बचाया जा सके। फॉर एग्जांपल कुछ एनिमल्स को यहाँ पर टारगेट किया गया, जैसे टाइगर्स, इसका नंबर काफ़ी कम गया था तो Project Tiger लॉन्च कर दिया गवर्नमेंट ने। उसी तरीके से राइनोसोरस को बचाने के लिए प्रोजेक्ट राइनोसोरस लॉन्च कर दिया। क्रोकोडाइल्स को बचाने के लिए तीन टाइप के क्रोकोडाइल है, अ, fresh water crocodile, salt water crocodile, घड़ियाल, ठीक है, लायन, इन सब, इन सब टाइप के एनिमल्स को बचाने के लिए एक स्पेशल प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया। एक प्रोजेक्ट है जैसा, जिसका नाम है Project Tiger, इसके बारे में हम पढ़ेंगे अभी, ठीक है। फिलहाल आप सिर्फ इतना समझिए कि इन सब टाइप के एनिमल्स को बचाने के लिए एक एक प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया गया। इसके बाद हाल फिलहाल में इंडियन एलिफेंट, ब्लैक बक, फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और snow leopard have been given full और partial legal protection against hunting and trade throughout India. हाल फिलहाल में इन सभी एनिमल्स को हंटिंग से और ट्रेड से लीगल प्रोटेक्शन दिया हुआ है। मतलब इनका आप हंटिंग नहीं कर सकते, इनका ट्रेड नहीं कर सकते। अगर आप करेंगे तो आपके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जाएगा, आपको जेल में बंद किया जाएगा, आपको फाइन देना पड़ेगा, ठीक है, ऐसा कुछ। तो वो चीज़ यहाँ पे बोला गया है। इसके बाद अभी का जो फोकस है वो कहाँ शिफ्ट हुआ है, वो शिफ्ट हुआ है कि देखिए पहले क्या था, पहले गवर्नमेंट क्या चीज़ पे फोकस कर रही थी, उन्होंने एक लिस्ट बनाया जिसको बोलते हैं प्रोटेक्टेड स्पीसीज का लिस्ट या फिर इंडेंजर्ड स्पीसीज का लिस्ट। इस लिस्ट में जो भी एनिमल्स थे उन्हीं को सिर्फ टारगेट किया जा रहा है, उन्हीं को बचाना है क्योंकि इन पर खतरा मंडरा रहा है। ऐसे एनिमल्स जिनका नंबर ज़्यादा है उस पर तो कोई ध्यान ही नहीं दिया गया, ठीक है। तो अभी क्या हुआ है कि शिफ्ट कुछ इस तरफ हुआ है कि आप क्या करेंगे, एक इंडिविजुअल, इंडिविजुअल और लिविंग थिंग पे ध्यान नहीं देंगे, बल्कि आप पूरे डाइवर, डाइवर, Biodiversity पे ध्यान देंगे। वो यहाँ पे लिखा है the conservation projects are now focusing on biodiversity rather than on a few of its component. सिर्फ आप एक प्लांट या फिर एक एनिमल पे ध्यान मत दीजिए, पूरा, पूरी, पूरा Biodiversity पे ध्यान दीजिए, इस पे फोकस गया है अभी। आज के टाइम पे यहाँ तक कि छोटे से छोटे जीव जैसे कि इंसेक्ट को भी इस लिस्ट में इंक्लूड किया जा रहा है और इनको बचाने के बारे में सोचा जा रहा है। जैसे कि बटरफ्लाइज हो गया, बीटल्स, ड्रैगन फ्लाई, ये सबको भी इंक्लूड किया जा रहा है इस लिस्ट में। 1991 में पहली बार प्लांट्स को भी इंक्लूड किया गया इस लिस्ट में, ठीक है। तो ये सब कुछ रिसेंट डेवलपमेंट है। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अभी फोकस किस चीज़ पे है, पूरे Biodiversity को प्रोटेक्ट करने पे है, ना कि सिर्फ कुछ कंपोनेंट्स पे। कुछ ऑर्गेनिजम्स को प्रोटेक्ट करना ही नहीं है, पूरा Biodiversity को प्रोटेक्ट करना है, इस पे अभी फोकस है, समझे। इंसेक्ट्स को भी इंक्लूड कर रहे हैं, प्लांट्स को भी हम इंक्लूड कर रहे हैं। चलिए, तो ये हमने पूरा पढ़ लिया कि क्या-क्या कंजर्वेशन करने के लिए किया गया। बीच में हमने यहाँ पे जिक्र किया था टाइगर के बारे में, तो टाइगर का एक प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था जिसका नाम है Project Tiger. इसके बारे में कुछ बात जान लेते हैं। टाइगर के बारे में कुछ बात जान लीजिए। टाइगर एक की Wildlife स्पीसीज है in food chain, food web बोल लीजिए आप, ठीक है। फूड चेन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है टाइगर। टाइगर को खतरा किस चीज़ से है? टाइगर जब इतना स्ट्रांग है तो उसको खतरा किस चीज़ से है? तो टाइगर का जो पॉपुलेशन है वो दिन पर दिन घटते जा रहा है because of poaching for trade. लोग इसका मतलब शिकार कर रहे हैं ताकि इसका ट्रेड किया जा सके, इसका स्किन को बेचा जा सके, ठीक है। फिर श्रिंकिंग हैबिटेट, जहाँ पे ये टाइगर्स रहते हैं वो जंगल को काटा जा रहा है तो उस वजह से टाइगर का नंबर कम रहा है। फिर depletion of prey based species, tiger जिस जिन एनिमल्स को खाते हैं उन एनिमल्स का नंबर कम रहा है, तो इनको भूख से, भूख के कारण ये टाइगर्स का पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है। इसके साथ साथ growing human population, human population बढ़ रहा है तो वो लोग जंगल काटते जा रहे हैं, वहाँ पे घर बना रहे हैं, ऐसे करते करते टाइगर्स का नंबर कमते जा रहा है। तो ये सब कुछ रीजन्स है जिस वजह से टाइगर्स का नंबर कम रहा है।
टाइगर सबसे ज़्यादा पाया कहाँ पे जाता है? तो India और India का पड़ोसी देश नेपाल, ये दो कंट्री में टाइगर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसीलिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पोचिंग, मतलब आप टाइगर को किल करते हैं और उसको पैसे के लिए किल करते हैं, ठीक है, मतलब उसका सामान बेचते हैं। तो पोचिंग और इलीगल ट्रेडिंग ये काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है India और नेपाल में, ठीक है। ये दो कंट्री का नाम आप याद रखें। तो हमने तो टाइगर के बारे में एक ब्रीफ ओवरव्यू ले लिया, इसका इंपॉर्टेंस, इसका नंबर क्यों कम रहा है, कहाँ पे पाया जाता है। अब इस Project Tiger के तहत क्या लॉन्च किया गया वो देखिए। Project Tiger लॉन्च हुआ 1973 में, ठीक है। Tiger conservation has been viewed not only as an effort to save endangered species but with equal importance as a means of preserving biotypes of sizable magnitude. मतलब इतना कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज है, आप इसको सिंपल में समझिए। इसमें टाइगर को बचाना है, Project Tiger है मतलब टाइगर को बचाना है, लेकिन सिर्फ यही एक एम नहीं है। टाइगर एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है, तो इसको सिर्फ टाइगर को नहीं बचाना है, बल्कि टाइगर के साथ साथ उसका बायोटाइप, बायोटाइप यानी नेचुरल हैबिटेट जहाँ पर टाइगर रहता है उसको भी बचाना है। आप सिर्फ एक टाइगर को बचा लिए ये बहादुरी का बात नहीं है, टाइगर के आसपास का जो जंगल है उसको भी बचाना है। तो इस ये मेन एम था Project Tiger का, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ पे कुछ टाइगर रिजर्व का नाम दिया हुआ है India में। तो अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का तैयारी करते हैं तो ये नाम आप याद कर लीजिए, एमसीक्यूज में आ सकता है। जैसे कि कॉर्बेट नेशनल पार्क, ये कहाँ पे पाया जाता है? उत्तराखंड में। सुंदरबन नेशनल पार्क, नाम से पता चला सुंदरबन यानी वेस्ट बंगाल। फिर बंदरगढ़, बंदागढ़ नेशनल पार्क, ये है मध्य प्रदेश में। सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी राजस्थान में, मानस टाइगर रिजर्व आसाम में और पेरियार टाइगर रिजर्व केरला में, ठीक है। इसको आप याद कर सकते हैं। ये टॉपिक खत्म हो गया। आ जाइए अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है types and distribution of forest and wildlife resource. इस टॉपिक में हमें दो चीज़ पढ़ना है। पहला चीज़, कितने टाइप के Forest पाए जाते हैं वो, और दूसरा Distribution, ये जो अलग अलग टाइप के Forest है वो कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम ये Types कवर करते हैं। तो Forest को यहाँ पे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, पहला, दूसरा, तीसरा। पहला है रिजर्व Forest, दूसरा है प्रोटेक्टेड Forest और तीसरा है अनक्लास्ड Forest. रिजर्व Forest ऐसे Forest होते हैं जो कि सबसे ज़्यादा प्रोटेक्टेड है। यहाँ पे आप इजीली एंटर नहीं कर सकते हैं, ना कि ना ही यहाँ पे आप यहाँ का ज़्यादा सामान यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन रहता है। इस ऐसे Forest को रिजर्व Forest कहते हैं। More than half of the total forest land has been declared reserve forest. India में ज़्यादातर Forest, आधा से ज़्यादा Forest रिजर्व Forest है, ठीक है।
इसका इंपॉर्टेंस ये है कि इसमें most valuable reserve forest are regarded as the most valuable as far as conservation of forest and wildlife resources are concerned. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस Forest का, ठीक है। घना जंगल जो है वो यही है, समझ गए। की पॉइंट यही याद रखना है, तीन पॉइंट की। फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एरिया यही रिजर्व Forest का है। फिर मोस्ट प्रोटेक्टेड है और heavily restricted access and use है इसका, ठीक है। और काफ़ी यूजफुल मटेरियल इसमें पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंस है ये Forest. मगर मतलब बोलने का मतलब है, अगर आपके पास तीन टाइप का जंगल है, एक दो तीन, एक हो गया रिजर्व Forest, दूसरा हो गया प्रोटेक्टेड Forest और तीसरा हो गया अनक्लास्ड Forest. तो आपका सबसे ज़्यादा ध्यान किस पे होना चाहिए? सबसे पहले रिजर्व Forest को बचाने पे होना चाहिए। ये जब बच गया तब आप इस पे ध्यान दीजिए, और ये भी जब बच गया तब आप लास्ट में अनक्लास्ड पे ध्यान दीजिए, ठीक है। चलिए, पहला हो गया रिजर्व, दूसरे पे आ जाइए प्रोटेक्टेड Forest. इसका एरिया भी कम है, almost one third of total forest area वो प्रोटेक्टेड Forest है India में। ये डेटा कौन डिक्लेयर किया है? Forest डिपार्टमेंट ने ये डेटा डिक्लेयर किया है, ठीक है। फिर this forest land are protected from any further depletion. यहाँ पे मेन एम होता है कि इसको और ना कमने दिया जाए, ठीक है, ट्री का नंबर और नहीं कमने देना है। फिर इसमें कुछ हद तक अलाउ है, allow some access for activities like collecting firewood. इसमें आप एंटर करके लकड़ी वगैरह चुन सकते हैं, इतना एक्टिविटी अलाउ है, लेकिन रिजर्व Forest में ये भी अलाउ नहीं था, ठीक है। और तीसरा है अनक्लास्ड Forest, नाम से समझ में आ रहा है, आ, ये ऐसे Forest होते हैं या फिर ऐसे वेस्टलैंड भी इसी में आते हैं, ऐसे वेस्टलैंड होते हैं जिसको क्या तो गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही होती है या फिर प्राइवेट इंडिविजुअल्स या फिर कम्युनिटीज़, एक विलेज मिलके इस Forest को मतलब मैनेज कर रहा होता है। ये लेस स्ट्रिक्टली रेगुलेटेड है और मे फेस हायर थ्रेट, इस पर ज़्यादा खतरा होता है क्योंकि ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन नहीं है तो लोग कभी कभार काट काट सकते हैं पेड़ वगैरह, ठीक है। तो यही तीन Forest का फीचर्स है, आप यहाँ पे इतना प्रिपेयर कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। हमने कवर कर लिया Types of Forest. रिपीट कीजिए कितने टाइप के Forest होते हैं। पहला रिजर्व Forest, दूसरा प्रोटेक्टेड और तीसरा अनक्लास्ड, ठीक है। अब बात करेंगे Distribution के बारे में कि कहाँ कहाँ पे ये सब Forest पाए जाते हैं। तो देखिए इन तीनों Forest में जो ऊपर के दो है ना, रिजर्व Forest और प्रोटेक्टेड Forest, ये दोनों को मिला के कहते हैं परमानेंट Forest, ठीक है। तो परमानेंट Forest सबसे ज़्यादा पाया जाता है मध्य प्रदेश में। Madhya Pradesh has the largest area under permanent forest, very important MCQ के लिए क्वेश्चन आ चुका है पहले भी, ठीक है, याद रखिएगा ये बात।
फिर इसके बाद लिखा हुआ है ऊपर के स्टेट्स का नाम, जैसे कि जम्मू कश्मीर, और फिर साउथ इंडियन स्टेट्स है आंध्र प्रदेश, केरला, तमिलनाडु, फिर इधर हो गया ऊपर का ही उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र। ये सब स्टेट्स में रिजर्व Forest ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। फिर दूसरा है बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, ये सब स्टेट्स में आपको प्रोटेक्टेड Forest ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और बच गया जो नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट पार्ट जो है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और पार्ट्स ऑफ गुजरात, यहाँ पे आपको अनक्लास्ड Forest देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये सबका नाम आप याद कर लीजिए। क्वेश्चन कैसा बनेगा आप खुद से इतना समझदार तो है, आप दिमाग लगा सकते हैं। सीधा एग्जाम में पूछेंगे Types और उसका Distribution, तो Distribution में कौन-कौन सा Forest कहाँ कहाँ पाया जाता है वो याद रखिएगा, ठीक है। और एक एमसीक्यू फेमस ये बन सकता है। चलिए Types और Distribution हमने कवर कर लिया। अब है आखिरी टॉपिक है ये Community and Conservation। ये देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है Community मतलब कुछ ग्रुप ऑफ लोग हैं, चाहे वो एक विलेज के हो या फिर दो तीन विलेज के हो, ये कुछ लोग मिलके कैसे Conservation करेंगे। किसका Conservation? पानी का नहीं, Forest और Wildlife का, क्योंकि ये चैप्टर ही है Forest और Wildlife, जंगल और जानवर, इन दोनों का Conservation कैसे करेंगे लोग मिलके, उस ये इस टॉपिक में बताया हुआ है। देखिए दो सीन है, दो तरीके से ये लोग कंजर्व करते हैं, पहला और दूसरा। ये दोनों सीन जानने से पहले आपको एक फैक्ट पता होना चाहिए। वो फैक्ट ये है कि आ, हमारे कंट्री में जो Forest है ये क्या है, बहुत सारे ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ का घर है। इसमें जंगल में बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स वगैरह रहते हैं, बहुत सालों से उसमें रहते हुए आ रहे हैं, ठीक है। तो ये Conservation स्ट्रेटजी Community का इस्तेमाल करके ये India के लिए कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। India में अक्सर ये देखा गया है कि Community मिलके Conservation करते हैं Forest का। अब कैसे Conservation करते हैं, दो तरीका यहाँ पे बताया हुआ है। पहला तरीका है कि लोकल Community क्या करते हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल के साथ कोलाबोरेट कर लेते हैं, दोनों मिल के Forest का Conservation करते हैं, हैबिटेट को बचाते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हो गया सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान। यहाँ पे विलेजर्स ने Wildlife प्रोटेक्शन एक्ट का हेल्प से, यही हो गया गवर्नमेंट ऑफिशियल, ठीक है, ये कानूनी, कानूनी ताकत हो गया ये, और विलेजर्स का अपना ताकत, ये दोनों मिला के यहाँ पे इन लोगों ने माइनिंग एक्टिविटी या इसको खोदने से रोक दिया था, ठीक है, क्योंकि माइनिंग करते तो ये हैबिटेट यहाँ पे पूरा डिस्ट्रॉय हो जाता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे लोकल Community जो है गवर्नमेंट ऑफिशियल के साथ मिलके Conservation कर रही है। तो तरीका क्या है, एक तो पार्टनरशिप, Community और गवर्नमेंट का पार्टनरशिप, और एक एग्जाम्पल, ये याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरा तरीका यहाँ पे दिया हुआ है, दूसरा तरीका ये है कि in many areas villagers themselves are protecting habitat and explicitly rejecting government involvement. दूसरा तरीका ये है कि ये Community बोलती है कि हमें किसी का सहारा नहीं चाहिए, हमें इन गवर्नमेंट ऑफिशियल का सहारा नहीं चाहिए, हम खुद ही अकेले काफ़ी है इन Wildlife और Forest को प्रोटेक्ट करने के लिए। इसका एग्जाम्पल है अलवर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान। यहाँ पे 1200 हेक्टेयर Forest को डिक्लेयर कर दिया इन्होंने एज अ वैरोदेव डाकब सेंचुरी, ठीक है। Declaring own set of rules, ये एरिया में उन्होंने अपना रूल्स बना दिया और रेगुलेशंस बना दिया विच डू नॉट अलाउ, यहाँ पे हंटिंग अलाउ नहीं है, and are protecting the wildlife against any outside encroachment. बाहर से कोई भी अगर यहाँ पे दखल अंदाजी करता है तो वो सख्त मना है यहाँ पे। तो हमने देखा कि ये Community कैसे प्रिजर्व कर रही है, Conservation कर रही है, ठीक है। एक तरीका और दो तरीका, इसका एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल कर लेंगे इतना। चलिए अब एक स्पेशल टाइप का मूवमेंट यहाँ पे डिस्क्राइब डिस्क्राइब किया गया है जिसको बोलते हैं चिपको मूवमेंट। हिमालयज़ में क्या हुआ था कि लोग जब भी वहाँ पे लोग पेड़ काटने के लिए आते थे तो गांव के लोग सब जाके पेड़ से चिपक जाते थे कि आपको पेड़ नहीं काटने देंगे, काटना है तो पहले हमें काटो, ठीक है। इसी को नाम पड़ गया चिपको मूवमेंट, ठीक है। तो इस चिपको मूवमेंट के थ्रू इस लोगों ने यानी Community ने ये दिखा दिया कि कैसे डिफॉरेस्टेशन को रोका जा सकता है और साथ ही साथ अफॉरेस्टेशन को बढ़ावा दिया जा सकता है, ठीक है। अफॉरेस्टेशन मतलब पेड़ लगाना। अब पेड़ कैसा लगाना, कैसा भी टाइप का पेड़ नहीं लगा देना। इंडिजिनस स्पीसीज, जो नेटिव स्पीसीज, मतलब इन एरियाज़ में, इन हिमालयज़ में जिस टाइप के पेड़ ग्रो करते हैं उस टाइप के पेड़ को अगर आप लगाएंगे, वो भी Community मतलब लोग मिल के साथ में सब सभी लोग मिल के ऐसे नेटिव स्पीसीज के पेड़ वहाँ पर अगर लगाएंगे तो कितना सक्सेसफुल वो मूवमेंट हो सकता है, वो दर्शाया इस चिपको मूवमेंट ने, ठीक है। तो चिपको मूवमेंट का दो की पॉइंट है, पहला इन्होंने डिफॉरेस्टेशन रोका और दूसरा उन्होंने अफॉरेस्टेशन किया। किन्होंने किया? Community मिल के किया, ठीक है। और कैसे पेड़ लगाए? तो इंडिजिनस स्पीसीज यानी नेटिव ट्रीज वहाँ पे लगाए जो वहाँ पे ग्रो करते हैं यूजुअली, ठीक है। चलिए इसके बाद आजकल जो है ये काफ़ी फैशन में है। क्या चीज़ फैशन में है? Reviving the traditional conservation methods, जो पहले के ज़माने में लोग जो तरीका अपनाते थे resources को यूज़ करने का, या फिर कुछ ऐसे नए तरीके को डेवलप किया जाए जो कि इकोलॉजिकल हो, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो, सस्टेनेबल हो, ये सब चीज़ पे आजकल ज़्यादा ध्यान दिया दिया जा रहा है। तो यही एक नया फैशन है, ठीक है। इसका सक्सेस भी देखने को मिल चुका है। फार्मर्स एंड सिटीजन्स ग्रुप जैसे कि बीज बचाओ आंदोलन टेहरी में जो हुआ था और नवदनिया, ये सब मूवमेंट में ये शो किया जा चुका है कि Adequate levels of diversified crop production without the use of synthetic chemicals are possible and economically viable. अक्सर हम ये मानते हैं कि अगर आप ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे, बिना फर्टिलाइजर का ग्रो करेंगे तो वहाँ जो सब्जी या फिर फल होगा वो काफ़ी महंगा होगा। लेकिन इन्होंने ये साबित कर दिया कि अगर आप सही तरीके से डाइवर्स, डाइवर्सिफिकेशन करेंगे, अलग अलग टाइप के क्रॉप ग्रो करेंगे और उसमें आप सिंथेटिक केमिकल यूज़ ना नहीं करेंगे तो भी ये इकोनॉमिकली आपको प्रॉफिट दे के जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि हर बार ऑर्गेनिक फार्मिंग महंगा होता है। इन लोगों ने ये साबित कर दिया कि ऑर्गेनिक फार्मिंग भी सस्ता हो सकता है। ठीक है, अब एक आखिरी टॉपिक है जो कि है जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, JFM। इसमें क्या होता है कि लोकल कम्युनिटीज़, क्या करते हैं, मैनेज करते हैं और रीस्टोर करते हैं डिग्रेडेड फॉरेस्ट को। मतलब ऐसे फॉरेस्ट जो काफ़ी डिग्रेड हो गए, ख़राब हो गए, जहाँ पे पेड़ काट दिया गया है, वहाँ पे ये लोकल कम्युनिटी मिलके इसको मैनेज और रिस्टोर करने का काम करते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले इस टाइप का प्रोग्राम लॉन्च हुआ 1988 में, कहाँ पे, ओडिशा स्टेट में। ठीक है, जहाँ पे पहला बार ये रिजोल्यूशन पास किया गया जिसमें JFM डिक्लेयर किया गया कि जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट करेंगे। ठीक है, JFM depends on the formation of local, um, यानी village level institutions that undertake protection activities mostly on degraded forest land managed by forest department. इसका नाम ही देखिए, जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, जॉइंट है, दो लोग मिलकर यहाँ पे काम करेंगे। एक तो हो गया कम्युनिटी, लोकल कम्युनिटी, ठीक है, और दूसरा हो गया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और ये लोकल कम्युनिटी मिलके किसी, अ, फॉरेस्ट लैंड को मैनेज करेंगे और रिस्टोर करेंगे। ठीक है, समझे इतना? बदले में इन लोग, इन लोकल कम्युनिटी को मिलेगा क्या? तो मेंबर्स ऑफ दिस कम्युनिटी को मिलेगा दो चीज़। सबसे पहला नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, ये चीज़ मिलेगा। नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में आपके आते हैं जिसमें लकड़ी ना हो, जैसे कि फ्रूट्स हो गया, नट्स हो गया, मेडिसिनल प्लांट, ये सब चीज़ मिलेंगे। और दूसरा चीज़ मिलेगा timber harvested by successful protection, उसमें शेयर मिलेगा। अगर कुछ लकड़ी निकल रहा है तो उसमें से कुछ शेयर इन कम्युनिटी को दिया जाएगा। तो समझे कि नहीं, अगर इसके ऊपर शॉर्ट नोट आता है लिखने के लिए JFM के ऊपर, तो पहला बात आप क्या लिखेंगे कि इसमें होता क्या है। तो इसमें लोकल कम्युनिटी डिग्रेडेड फॉरेस्ट को मैनेज और रिस्टोर करती है। ठीक है, पहली बार स्टार्ट कहाँ पे हुआ, तो 1988 में ओडिशा में स्टार्ट हुआ। इसमें होता क्या है कि लोकल कम्युनिटी यानी village level institutions forest department के साथ मिलके किसी एक फॉरेस्ट लैंड को यानी डिग्रेडेड लैंड को मैनेज करती है। ठीक है, बदले में इन कम्युनिटी को मिलता क्या है, तो दो चीज़, एक हो गया बिना लकड़ी वाला सामान और दूसरा लकड़ी वाला सामान। बिना लकड़ी वाले में जैसे फ्रूट, नट, मेडिसिनल प्लांट ये मिलेगा, और लकड़ी वाले में जो लकड़ी निकला है जंगल से उसमें से कुछ शेयर इनको दिया जाएगा। ठीक है, बस इतना ही चीज़ आपको यहाँ से ध्यान रखना है और कुछ यहाँ पे काम का नहीं है। तो चैप्टर अभी खत्म नहीं हुआ, एक और लास्ट टॉपिक है जो कि है Sacred Groves. इसके ऊपर क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। Sacred Groves होता क्या है? A wealth of diverse and rare species. बहुत ईजी है इसको समझना। देखिए Sacred Groves का पहले मीनिंग जान लेते हैं, हम यहाँ पे लिख रखे हैं। Sacred Groves होता क्या है? तो these are protected areas of forest seen as the homes of deities. मतलब ये जंगल का कोई एक खास एरिया होगा जहाँ पे ये माना जाता है कि ये किसी एक भगवान का घर है, ठीक है, इसलिए इस एरिया को काफ़ी प्रोटेक्ट करके रखा जाता है। यहाँ पे कोई लोग जल्दी एंटर नहीं कर सकता है, कोई पेड़ वगैरह नहीं काट सकता है, कोई जानवर को नहीं मार सकता है। तो ऐसे ही एरिया को क्या कहते हैं? Sacred Groves, मतलब पवित्र जगह, ठीक है। They are a form of nature worship, यहाँ पे नेचर को वर्शिप किया जाता है। इसको प्रैक्टिस कौन करता है? तो India के ट्राइबल पीपल लोग इसको प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। ये ट्राइब्स लोग का मानना होता है कि Forest क्या है, गॉड्स है और गॉडेसेस है, and preserve them in their pristine form, यानी प्योर फॉर्म में इसको प्रिजर्व करते हैं। Any human interference is banned in this sacred groves, समझ ही गए। तो Sacred Groves के बारे में इतना बात आपको पता होना चाहिए। और ये पूरा चीज़ आप लिख सकते हैं, नहीं तो ये पूरा जो पीडीएफ है जिस तरीके से हम अंडरलाइन किए और जो जो लिख रखे हैं, ये पूरा पीडीएफ आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा मेरे वेबसाइट में, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है। इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है वो भी हम वेबसाइट में डाल दिए, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, और नोट्स भी आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। अभी आप सिर्फ समझने पर ध्यान दीजिए। तो देखिए Sacred Groves के बारे में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। नेचर वर्शिप ये एक एज ओल्ड ट्राइबल बिलीफ है, based on the premise that all creations of nature have to be protected. Nature में जो भी चीज़ पहले से बना हुआ है, पहाड़ हो, नदी हो, जान, जंगल हो, इन सब चीज़ों को प्रोटेक्ट करना है। इस बिलीफ पे नेचर वर्शिप बसा हुआ है, ठीक है। Such beliefs have preserved several virgin forest in pristine form called sacred groves. ऐसे ऐसे ही बिलीफ के कारण, नेचर वर्शिप के कारण, ऐसे ही सोच के कारण कई सारे ऐसे Forest है जो कि अभी भी एकदम प्योर वर्जिन फॉर्म में, यहाँ पे किसी लोगों का छेड़छाड़ नहीं है, ठीक है। इसी को कहा जाता है Sacred Groves. These patches of forest or parts of large forest have been left untouched by the local people and any interference with them is bad. समझ ही गए। Certain societies revere a particular tree, revere मतलब respect a particular tree which they have preserved from time immemorial. India में देखिए कई सारे कल्चर आपको देखने को मिलेंगे और मतलब कई सारे समाज में ये देखा गया है कि वो क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर ट्री को काफ़ी ज़्यादा पूजते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो मुंडाज और जो संथल ट्राइब है छोटा नागपुर रीजन का, ये लोग महुआ ट्री और कदम्बा ट्री को काफ़ी ज़्यादा पूजते हैं। उसी तरीके से आप इससे रिलेट कर पाएंगे बिहार और उड़ीसा के लोग, ये लोग इमली का पेड़ और आम का पेड़ को काफ़ी शुभ मानते हैं शादी के टाइम में, कोई पूजा पाठ के टाइम पे, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग का पीपल ट्री है, ठीक है, मतलब शनि भगवान का पूजा होता है यहाँ पे, बनियान ट्री, ये सबको भी काफ़ी सेक्रेड माना जाता है हिंदू धर्म में, ठीक है।
तो एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा आया था एक बार, ये क्या करते हैं कि ये यहाँ से यहाँ तक लाइन दे दिए थे, ठीक है, और बोले थे इसके ऊपर कमेंट कीजिए। तो कमेंट आपको वैसे ही करना है, Sacred Groves को डिफाइन कीजिए, जो हम ऊपर लिख रखे थे वो डेफिनेशन लिखिए, उस डेफिनेशन में ये पूरा बात लिखा हुआ है, और उसके बाद कुछ एग्जाम्पल दे दीजिए यहाँ पे कि कौन से कौन से Community कौन से कौन से ट्री को रेवरी करते हैं, ठीक है। फिर अगला इस लास्ट पैरा में लिखा हुआ है कि India में काफ़ी डाइवर्सिटी है कल्चर्स का भी, अलग अलग टाइप के कल्चर्स देखने को मिलता है। तो पढ़ते हैं यहाँ पे, देखिए, Indian society comprises several cultures each with its own set of traditional methods of conserving nature and creation, ठीक है। अलग अलग कल्चर है तो अपना अपना तरीका है सबका नेचर को कंजर्व करने का, ठीक है। Sacred qualities are often ascribed to springs, mountain peaks, plants and animals which are closely protected. कई सारे स्प्रिंग्स को, नदियों को, पहाड़ों को क्या करता है, सेक्रेड क्वालिटीज, हम लोग कोई भगवान का रूप देते हैं, ठीक है, कि ये जैसे हम लोग गंगा नदी को काफ़ी पूजते हैं, है कि नहीं। आ, आप देखेंगे भी कि कई सारे मंदिर के बाहर आपको बंदर वगैरह मिल जाएंगे और लोग उसको खाना खिलाते रहते हैं। तो वही सब बात यहाँ पे लिखा है और कुछ काम का है नहीं। जितना अंडरलाइन किया उतने पे ध्यान दीजिए, काफ़ी होगा आपको, आपके लिए, ठीक है। लास्ट में एक गौतम बुद्ध का काफ़ी अच्छा यहाँ पे कोट दिया हुआ है, ट्री को बताया गया है। ट्री को बोला गया कि सबसे ज़्यादा बेनिवोलेंट ऑर्गेनिज्म है, मतलब काफ़ी ज़्यादा भलाई करता है ये, यहाँ तक कि ये सबको छाया पहुँचाता है और कोई बदले में डिमांड नहीं करता है। ये इतना ज़्यादा बेनिवोलेंट है कि अगर कोई इसको काटने भी आए ना तो वो उसको भी छाया पहुँचाता है। ये रहा, offering shade even to the axemen who destroy it, ठीक है। चलिए, तो ट्री को प्रिजर्व करना बहुत ज़रूरी है, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। लास्ट में एक्सरसाइज है, इतना तो पढ़ा चुके हैं आपको कि ये आपको ये दो होमवर्क दे रहे हैं हम, पहला और ये दूसरा, ये दो काम आप खुद से कर लीजिए, ठीक है। और होगा तो, हो सके तो इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। चलिए एंड करते हैं, चैप्टर तो एंड हो गया। आपको मिलेगा तीन चीज़ जैसा कि बता चुके हैं। पहला, ये पूरा N C E R T underline P D F आपको मिल जाएगा। दूसरा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स वो भी मिल जाएगा। और तीसरा बताइए क्या, नोट्स। ये तीनों ही चीज़ आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। आपको करना क्या है, सिंपली गूगल में सर्च कर दीजिए कि forest and wildlife resources class 10 notes by CBSE guidance या फिर question answers by CBSE guidance, इतना लिख के आप सर्च करेंगे पहले नंबर पे मिल जाएगा, ठीक है। चलिए वहाँ से प्रिपेयर कर लीजिए। और वीडियो अच्छा लगा तो तीन काम कर दीजिए, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। और एंड करते मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.